दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं पतंजलि के मुल्तानी मिट्टी बार का जो सोप आता है उसके बारे में। कैसा है वो सोप और कितना अगर आप इसको यूज़ करते हैं डेली बेदिंग के लिए तो कितना यूज़फुल ये आपके लिए हो सकता है, ये पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए एक बारी मैं सबसे पहले आपको इसका पैक दिखा देता हूँ। ये इसका एक सिंगल पैक आता है। सिंगल पैक के ऊपर अगर आप यहाँ सामने देखें तो पतंजलि की ब्रांडिंग की जाती है। यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है कि ये मुल्तानी मिट्टी है। जैसा कि आपको पता है कि मुल्तानी मिट्टी जो है हमारे फेस और हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो ये जो सोप बना है ये भी मुल्तानी मिट्टी से बना है। तो इसमें यहाँ पे ऊपर लिखा गया है मुल्तानी मिट्टी, नीचे भी यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी लिखा गया है और बॉडी क्लिनजर यहाँ पे बताया गया है। यानी कि ये एक सोप है जिससे कि आप, जिसको कि आप अपनी बॉडी क्लिनजिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे बताया गया पतंजलि का ये प्रोडक्ट है और cooling, refreshing and purifying the skin, अपनी स्किन को कूल करने के लिए और प्यूरिफाई करने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे साइड में भी अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे भी नॉर्मल कोई कुछ अलग नहीं लिखा गया है। यहाँ पे भी पतंजलि की मुल्तानी मिट्टी ही चारों तरफ इस तरीके की ब्रांडिंग दी गई है। चलिए पीछे की तरफ एक बारी मैं आपको इस यहाँ पे दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या कॉम्पोजिशन होता है इसका। ये पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। तो अगर बात करें इसके आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन की, यानी कि इसको जो दिखाया गया है कुछ इस तरीके से दिखाया गया कि इसका जो कॉम्पोजिशन है वो एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन के तौर पे दिखाया गया है, जिसमें कि यहाँ पे हल्दी से इसको जो बनाया गया है वो हल्दी उसमें यूज़ करी गई है, धृत कुमारी यूज़ करी गई है, नीम यूज़ करी गई है, मंजिष्ठ यूज़ करी गई है, तुलसी यूज़ करी गई है, भृंगराज यूज़ करा गया है, वास्ती मधु, प्लास और इसके अलावा पुदीना, शुद्ध सुहागा और अजवाइन, साथ ही साथ कपूर भी इसमें यूज़ किया गया है। तो अगर आप ये देखेंगे कि सारे के सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं सारे के सारे ही बिल्कुल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है जिनका यूज़ किया गया है। अगर क्वांटिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे 75 ग्राम्स इसका वेट है और मैन्युफैक्चरिंग डेट यहाँ पे दी गई है। और इसके साथ साथ अगर एमआरपी की बात करूँ तो जो सिंगल इसका पीस आता है, जो सिंगल सोप आता है वो 35 रुपीज़ का यहाँ पे मिलता है। अब इसकी एक्सपायरी डेट की अगर बात करें तो यहाँ पे 24 मंथ्स की आपको एक्सपायरी मिल जाती है, यानी कि लेने के बाद भी 24 मंथ्स तक इस साबुन को आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि करीबन करीबन दो साल की एक्सपायरी आपको इसमें मिल जाती है। यहाँ पे कुछ कस्टमर केयर के नंबर आपको दिए गए हैं। ये एक बिल्कुल वेज प्रोडक्ट है, यानी कि इसमें किसी भी तरीके के एनिमल सब्सटेंस या किसी और दूसरे तरीके से इसका कुछ भी यूज़, किसी भी सब्सटेंस का यूज़ नहीं किया गया, तो प्रॉपरली यहाँ पे मार्किंग की गई है वेजिटेरियन की। इसके अलावा इसके बेस मटेरियल का मैं एक बारी आपको दिखा देता हूँ। जो इसका बेस मटेरियल है वो vegetable oil base noodles, vegetable oil base जो होता है उससे तैयार होता है। साथ ही साथ इसके अलावा मुल्तानी मिट्टी, उसके अलावा घृत कुमारी और आलमंड ऑयल जो होता है आपका, और साथ ही साथ तिल ऑयल, जिंक ऑक्साइड और बीएचटी और थोड़ा सा इसमें यहाँ पे सुगंधित द्रव्य और वाटर का भी इसमें ये दिखाया गया कि ये सारी की सारी जो चीज़ें इसको बनाने में लगाई जाती हैं। अब इसका यूज़ क्या है, इसको यूज़ आप कर सकते हैं यूजफुल इन रिजुविनेटिंग, जो भी तेज प्रदान करने के लिए इसमें बताया गया है। साथ ही साथ शरीर के जो जो स्किन है उसको पोषण देने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। तो ये कुछ इसके बाहर जो बॉक्स है, यहाँ पे नीचे बार कोडिंग दी गई है। इसके अलावा ये जो you know इसको किस तरीके से यूज़ करना है तो यहाँ पे इसके सजेस्टेड यूजेस में ये बताया गया है कि आप इसको अपनी अपनी वेट बॉडी पे इस, इसको रब करेंगे सरफेस को और जब जब आप नहा रहे होंगे तो इस तरीके से इसको यूज़ करना है। और अगर बाहर की तरफ से मैं इसको दिखाऊं तो ये अंदर से साबुन जो है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। अगर आपने देखा होगा कि मुल्तानी मिट्टी का जो कलर होता है वो भी इस तरीके का ही होता है। तो एक बार ओपन करके मैं आपको इसको दिखा देता हूँ। तो पैकिंग वगैरह काफ़ी अच्छी दी गई है। अगर यहाँ पे आ, मैं आपको इसकी थोड़ी सी you know ये जो पैकिंग है वो मैं आपको दिखाऊं तो अंदर से भी एक you know polythene में पैक होके आता है। तो डायरेक्टली इस इसके साथ में सीधा साबुन का कांटेक्ट नहीं होता है, अंदर ये पैकिंग भी दी गई है एडिशनल। इसके साथ ही साथ अगर इसको मैं थोड़ा सा फाड़ के भी आपको दिखाऊं, जो एक्चुअल में इसका साबुन है वो एक बारी मैं आपको दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको भी आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से साबुन दिखता है। अगर फ्रेगनेंस की मैं बात करूं तो फ्रेगनेंस इसकी कोई बहुत ज़्यादा तेज नहीं है, जैसे कि नॉर्मल हमारे जो कमर्शियल साबुन आते हैं उनकी जो फ्रेगनेंस होती है बहुत ज़्यादा तेज होती है, वैसी इसकी फ्रेगनेंस नहीं है। हालांकि ये इसमें देखने में बिल्कुल ऐसा लगता है कि मुल्तानी मिट्टी से ही बना है, हालांकि इसमें कुछ और चीज़ें भी मिलाई गई हैं, जो जैसा कि बताया गया था कि बेस जो है दूसरे कुछ ऑयल्स वगैरह भी इसमें मिलाए गए हैं। तो कुछ इस तरीके से जो है साबुन का पूरा का पूरा यहाँ पे ये लुक आता है। और पीछे की तरफ से देखेंगे तो बिल्कुल प्लेन है, आगे की तरफ से यहाँ पे पतंजलि की ब्रांडिंग आती है। तो मैं इस साबुन को काफ़ी टाइम से करीबन करीबन तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ और मेरे को इसमें कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आई और ज़्यादा हार्श केमिकल वाले साबुन मैं अपनी स्किन पे यूज़ नहीं करता हूँ और इसीलिए मैंने इस ऑप्शन को चुना। तो अगर आप भी अगर आप ऐसा कोई ऑप्शन देख रहे हैं जो आपकी स्किन के लिए यूज़फुल हो और जिसमें ज़्यादा कोई भी केमिकल्स वगैरह या कोई भी दूसरे एडिटिव्स या प्रिजर्वेटिव्स नहीं मिलाए गए हों या फिर कोई भी you know harsh you know fragrances का यूज़ ना किया गया हो, तो आप इस साबुन को कंसीडर कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा ब्रांड है। पतंजलि अपने आप में काफ़ी क्रेडिटेबल ब्रांड है और पतंजलि का ये वाला जो Product है ये वाकई में काफ़ी अच्छा Product है जिसको मैं खुद भी काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके मन में इस Product को लेकर कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं। हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन।